क्या आपको diabetes जैसी गंभीर बिमारी है तो आज आपको कुछ ऐसे पत्तों के बारे में ज्वानकारी देंगे जो आपके लिए होंगे काफी फाइदेमन बता दे diabetes एक बहर जटिल बिमारी है और ये जो बिमारी है एक बार किसी इंसान को हो जाए तो जिन्दगी भर इसके साथ ही जीना पड़ता है क्योंकि दुनिया भर के बड़े बड़े वयारिकों ने भी इसका ठोस इलाज नहीं खोज अभी तक निकाला है ऐसे में आपके आसपास सिर्फ जो परहेस करने का ऑप्शन बचता है जो लोग मधु में रोक से पिरित है उन्हें अपनी जाइट का खास खयाल रखना चाहिए बता दे कि बलड शुगर लेवल बर सकता है मशूर डाइटीशियन आयूशी यादव ने कुछ खास पत्तों के बारे में बताया है करी पत्तों का अस्तिमाल के बारे में उन्होंने बताया है आम तोर पर साउथ इंडियन डीशेस में किया जाता है लेकिन ये डाइबिटेस के मरिजों के लिए वर्दान से कम नहीं इंशूलीन जैसी असर करता है उसी तरह से मधुमे के रोगियों को फाइदा पहुचाता है दूसरे नमबर पर आता है मेथी के पत्ते मेथी के पत्तों की मदद से अपने पराठे जरूर बनाए होंगे लेकिन खाने में भी बहुत स माइदे का सौधा है क्योंकि इससे ब्लड शुगर लेविल का काफी हद तक कम किया जा सकता है तीसरे नमबर पर आपको बता दे कि आम का स्वाथ आम का ख्वाद बता दे आपको आपको जरूर अपनी तरफ से खीशता होगा लेकिन किया आपने इसके पत्तों का सेवन कभी किया है मेंगो लिप्स में फाइबर विटामिन सी और एक्टिजन की भरपूर मात्रा पाई जाती है जिससे शुगर कंट्रोल होता है आप चाहे तो इससे धो कर चबा सकते है या फिर पत्तों को पानी में उबाल कर भी गुरगुना करके चान कर पी सकते है चार नमबर पे जाता है नीम के पत्ते का टेस्ट काफी करवा होता है लेकिन ये एक जबर्दस आयुरवेदी कोश्यदी है और इसके फाइदे से कोई भी इंकार नहीं किया जा सकता इन पत्तों में जो साथ-साथ एंटिवाइरस प्रोपर्टिस पाई जाती है जो डाइबिटेस के असर को कम करता है कुछ लोगे कुछ लोग इसे चबाकर खाया पसंद करते हैं और फिर पत्तों को सुखाने के बाद कोई कोई लोग है जो पाउजर को जो शकल देते हैं और पानी के साथ मिलाकर पीते हैं